नमस्कार D&D News में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवांगी जो ऐसा कि बिहार विधान मंडल का बजट सत्र चल रहा है आज उसका आखरी दिन है SME BJP के जितने भी MLC है वो जमकर नितीश कुमार और उनके शासन पर सवाल खड़ी कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि बिहार में दंग मौमी का जुलस निकला उस दिन से पूरे बिहार के अंदर जिस तरह से दंगाईयों ने आकर्मन किया हिंसा फ़लाया जन्नी किया रोड़े वाजी किया और जिसके कानल पूरा बिहार का सासन बवस्ता पूरी तरह से कुलेश कर गया है बिहार के ऐसी हालात हो गई है कि भार सरकार के ग्री मंत्री को कार्च करना पड़ा तो बिहार का जो हालात है और इसमें नितीश कुमार पूरी तरह से दंगाईयों को सरक्षन दे रहे हैं एक बर्ग विश्योष को समर्थन दे रहे हैं उनके मनोवल को बढ़ा रहे हैं इसलिए आज हम सब लोग यहां पर बिहार विधान सुवा के अंदर भी हम लोग इसका पूरा विरोध करेंगे और इसकी नियाएक जाज होनी चाहिए इसमें जो दोसी है उस दोसी पर करवाई करनी चाहिए लेकिन कि हम विरौत करें चाहिए कि अप्तकर को जाते से जादा एक उसको हाए संपरदाई लोग इसका समर्थन करते हैं और नितिश कुमार जीस तरह से एक विशेश संपरदाई को लोगों के मन को बढ़ा रहे हैं उनके मनोगल को बढ़ा रहे हैं उनको समर्थन दे रहे हैं उससे बिहार में नहीं लगता है कि हिंसा रुकने बाली है लगता है कि मुख मंत्री जी जो ब्यान बाजी करके विहार के तरकरों जन्ता को दिखभर्मित करने का प्रयास किया जा रहा है मुख मंत्री को श्यंट जाच कराना चाहिए हम सदन के बाहर सदन के अंदर वो तो जाच कराने के मान को रहा है और जो जिस तरह से दंगायों को मनोबल बढ़ा है वो तुर्टी कमर की राजित करने लिए मुखमंत्री जी आदतन दिवस और लचार है मुखमंत्री जी को मालूम है कि जब जब चाचा भतीजा की जोड़ी आती है तक विहार में दंगा फ्रसाज बढ़ता तो मुझे लगता है कि जान बुझ करके गलत बहन वाजी करके विहार के मुखमंत्री जी को विहार की जंता को दिखवर्मित करने का प्यास करेँ तो सुना आपने इकिस तरह से BJP MLC कह रहे हैं कि बिहार में जब से राम नव्यमी का जुलुस निकला है उस दिन से दंगईयों ने बिहार में जो आकरमन किया है रोरेबाजी की है ऐसे इस्तिती पैदा करदी की देश के गरी मंदरी को अपने कारेकरम को अस्थागित करना पड़ गया और इन सब में नितीश कुमार अपने भाईयों को संरक्षन दे रहे हैं उन दंगईयों को संरक्षन दे रहे हैं एक वर्ग विसेश को समर्थन कर गए हैं, उनके मनुबल को बढ़ा रहे हैं। तो इसके लिए आज हम सब बिहार विधान सभा में इसका विरोध करेंगे और मांग करेंगे कि इसका निस्पक्ष जाचो।